Hello friends, welcome back to TubeTALK. तो दोस्तों आज mx player ने एक ऐसी अनाउंसमेंट करी जिसे देखने के बाद हमारे को मजा आ गया दोस्तों, क्योंकि mx player ने एक teaser रिलीज किया है उनकी आने वाली नई वेब सीरीज जिसका नाम है रामयुग। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर यह भी बता दूं कि रामयुग कोई अभी की वेब सीरीज नहीं है, पहले इसे फिल्म की तरह प्रोड्यूस किया जाना था और 2018 में इसकी अनाउंसमेंट हो गई थी जो इसके प्रोड्यूसर कुणाल कोहली ने करी थी और उन्होंने ये कहा था कि ये राइट टाइम है एक ऐसी मूवी लेकर आने का जो यूथ के साथ लिंक कर सके राम के युग को, और तभी से वो इसकी प्रोडक्शन में लगे थे। लेकिन फाइनली आजकल जैसे हम लोग जानते हैं कि थिएटर रिलीजेस पॉसिबल नहीं हो पा रहे हैं, शायद उनका mx player के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ कि उन्होंने इस फिल्म को अब वेब सीरीज में कन्वर्ट कर दिया है और वो mx player की original web series बनकर अब आपको देखने को मिलने वाली है और ये mx player पे रिलीज होगी। बात करें दोस्तों इस वेब सीरीज के कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की, तो अगर आपने इसका mx player पे teaser देखा है तो उसमें आपको हनुमान चालीसा रिसाइट करते हुए सुनाई दे रहे हैं अमिताभ बच्चन। जी हाँ, अमिताभ बच्चन ने हनुमान चालीसा रिसाइट की है इस वेब सीरीज के लिए। और दोस्तों खास बात यह भी है कि इसका म्यूजिक जो है वो जाकिर हुसैन दे रहे हैं। दोस्तों अगर बात करूं इसके लीड एक्टर्स की, तो अभी तक प्रोड्यूसर्स ने ये छुपा के रखा हुआ था, लेकिन जो विश्वसनीय सूत्रों से अभी तक खबर आ रही है आपको इसकी लीड में देखने को मिलने वाले हैं tisca chopra और विहान भांतिया। दोस्तों इसी के साथ साथ मैं आपको यहाँ पर यह भी बता दूं कि ये कोई बहुत चौड़े चौ, लंबे चौड़े कैरेक्टर्स इसमें आपको शायद देखने को ना मिले, ये लिमिटेड कास्ट की वेब सीरीज होने वाली है, लेकिन जो इसका पूरा फोकस होगा वो कुछ हनुमान चालीसा के ऐसे इवेंट्स के ऊपर होगा जो कि आपने पहले सुने तो हैं लेकिन अब उन्हें पर्दे पे उतार कर आपके सामने प्रेजेंट किया जाएगा। दोस्तों अभी डिज्नी hotstar पर दो महीने पहले रिलीज हुई थी the legend of hanuman और उसको बहुत सारा प्यार दिया था आप सबने, मेरे वीडियोस पे भी बहुत प्यार मिला था, तो उस वजह से शायद ये टाइम अब आ चुका है कि हमारे पौराणिक ग्रंथों को हटाकर उसमें से वेब सीरीज बनाई जाए और हमारे यूथ को उसके साथ कनेक्ट किया जाए। और ये बहुत अच्छा ट्रायल है और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ mx player पे देखने के लिए कि हमें अब इस वेब सीरीज़ में देखने को क्या मिलने वाला है। अब बात करें इसके release date की, तो दोस्तों mx player जब भी कोई teaser रिलीज़ करता है तो उसके 30 दिनों के अंदर यानी कि 4 से 5 हफ्ते के अंदर ही उस वेब सीरीज़ को रिलीज़ कर देता है। उस हिसाब से देखा जाए तो 19 अप्रैल को अगर इसका teaser रिलीज़ हुआ है तो मई के महीने में ये आपको देखने को मिल जाएगी। अब बात आती है कि इसे पहले एक मूवी की तरह बनाया जाना था और अब इसे वेब सीरीज़ बनाया जा रहा है। तो दोस्तों जो हमारे ग्रंथ हैं उन्हें मूवी में उतारना बहुत ही मुश्किल है, आप लोग जानते हैं कि कितने वास्ट हैं वो, तो शायद इस वेब सीरीज़ को इसीलिए बनाने का सोचा गया है और मेरे हिसाब से मूवी के 3 घंटे में कंप्लीट नहीं हो सकती थी, इसलिए इस वेब सीरीज़ को थोड़ा लंबा बनाया जाएगा। हो सकता है इसे एक पार्ट में ना भी बनाया जाए, इसके 2 या 3 पार्ट भी आए। लेकिन अब हम एक्साइटेड हैं मई के लिए, जब रामयुग आपको मोस्ट प्रोबेबली mx player पर फ्री में देखने को मिल जानी चाहिए।
दोस्तों tisca chopra ऑफकोर्स मेरे को लगता है कि काफ़ी अच्छा कोई उनको बड़ा ही रोल मिलेगा इस वेब सीरीज़ में, जैसी कोई एक्ट्रेस हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा बड़े कोई इस कास्ट में इसमें अभी तक नाम मेरे सामने नहीं आए हैं। जो भी सूत्र बता रहे हैं वो वेब सीरीज़ के लिए ये दो तीन नाम बता रहे हैं अभी तक जो सामने आए हैं। अब हमें वेट करना पड़ेगा इसके ऑफिशियल ट्रेलर के लिए, तब हमें और ज़्यादा डिटेल मिलेगी। इसका teaser इस टाइम mx player पे आप इसे वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। और दोस्तों ऐसी अपडेट्स के लिए kindly stay subscribe to our channel. Until we get back to our next review, it's goodbye from TubeTALK.